संभाग की सबसे बड़ी थोकफल सबजी मंडी में इन दिनों अववस्ताओं का आलम देखने को मिल रहा है चारो और जगे जोके गंदगी के धेल लगे हुए हैं साथ ही मंडी परीसर के अंदर आवारा जानवर खूमते नजर आ रहे हैं जो सबजी विक्रेताओं के साथ को भी नुकसान करते हैं महीं दोपहर के बाद तक सफाई नहीं होने से मंडी में चारो और गंदगी वद्रुगत रहती है जिससे सबजी मंडी में आने वाले आमजन्व किसान को और व्यापारियों को भी परिशानी का सामना करना पड़ता है इस मामने को लेकर सबजी मंड की सफाई व्यवस्ता दुरुस्त होनी चाहिए मंडी परिशर में सफाई व्यवस्ता की क्या इस्तती है कि शाम को हुए थी है सुबह खराब हुए दिन भर तो जिस तरह किसे यहां पर व्यापारी रहते हैं शाम को तो व्यापारी चले जाते हैं यह मद्दू लोगों से मुझा आप मद्दू लोग बताएं ने जैसे आप बता यहां क्या हालात आप देख रहे हैं व्यापारी दिन में रहता है तो क्या सुबह सफाई होना चाहिए सफाई नालियों भी चोग औरे नाले में कास्रा पडावा है तेला पडी भी देख वा भी आप यह सफाई वालों को परऊ तो चिंडर उड़ता है तो ठीक है वह इस मामले को लेकर मंदी प्रशासन को कहना कि सब्जी मंडी में सफाई दोपहर के बाद होती है दोपहर से लेकर शाम तक मंडी को पूरी साफ कर दिया जाता है रात को वापस व्यापारी आने शुरू हो जाते हैं ऐसे में सुबह गंद की रहती है दोपहर तक रीटेल सब्जी विक्रेता मंडी में व्यापार करते हैं ऐसी लिए सपाई नहीं हो पाती.